मितरो आज की इस वीडियो में हम जानेगे कि सपने में गायत्री मंत्र बोलना इसका क्या अर्थ होता है मितरो वीडियो में आपको किसी की भी कोई भी कसम नहीं दी जाएगी लेकिन वीडियो को पूरा जरूर देखना वीडियो बहुत ही अच्छी है और वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर करना मित्रो वित्रो यदि आप अपने सपने में गायत्री मंद्र का जाप करते हैं तो सपन सास्त के अनुसार ये सपना बहुत सूब और दुल्लब सपना होता है इस सपने का मतलब है कि आपके अंदर ब्रह्म सक्ति जागरत होने वाली है गायत्री मंत्र बहुती सक्ति साली मंत्र होता है इसका सपना देखना ऐसा माना जाता है कि आपने 24 देवताओं को परसन कर लिया है क्योंकि गयात्री मंत्र में 24 देवताओं की इस्तूती की जाती है इस सपने को देखने के बाद आप दुख, पाप, दुएस, भै, सोख, इन जैसे नकारात्मक उर्जा से अपने आपको बचाने में सफल हो जाओगे ये नकारात्मक उर्जा जिस मनुस्य के मन मस्तिक्स में अपना डेरा जमा लेती है तो ये उस मनुस्य के अंदर से पूरी तरह से खोकला उसे कर देती है उस मनुस्य के अंदर की इंसानियत को जड़ से खत्म कर देती है और उसे पापी बना देती है इसलिए मित्रो गयत्री मंदर का सपना देखना सुम्मा न गया है और आपको वैसे भी परती दिन गयत्री मंदर का पांच बार जाप अवस्य ही करना चाहिए तो मित्रो कमेंट बोक्स में जैरादेकिर्ष या जैसरी रामिया आप गयत्री मंदर को भी लिख सकते हैं जिस भी देवी देवताओं को मानते हैं उनका आववान आप इसमें लिख सकता है कमेंट बोक्स में